बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि k-means clustering क्या होती है और इसको कैसे coding करनी है। पिछले लेक्चर्स के अंदर मैंने clustering और k-means clustering की थ्योरेटिकल बैकग्राउंड आपको बताया था। इस लेक्चर में हम Python के ऊपर scikit-learn को यूज़ करते हुए coding करेंगे k-means clustering की, और इसमें काफ़ी कॉन्सेप्ट हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम k-means clustering को प्रोसीड करते हैं फॉर आवर data analysis और कौन-कौन से इसमें फीचर्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। फीचर्स से मुराद आपके कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। कुछ चीज़ें जो हैं इस, इस लेक्चर के अंदर ऑलरेडी कोड की हुई हैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए, because we are working on the on an advance level, लेकिन जो चीज़ें आपको नहीं पता लगेंगी सो उसको मैं साथ-साथ एक्सप्लेन भी कर दूंगा। तो लेट्स बिगिन। आपके सामने ये आपको एक स्क्रीन नज़र आ रही होगी अभी इस वक्त, ठीक है। ये मेरी फिफ्टींथ नोटबुक है, ये ऑलरेडी आपको मैं सेंड भी कर रहा हूँ साथ साथ का सारी नोटबुक्स के clustering के बारे में आज हमारा काम है। सो k-means clustering को अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास इसके तीन मेजर फीचर्स आते हैं कि ये अनसुपरवाइज लर्निंग है, ठीक है, और अनलेबल्ड डेटा पे काम करती है, एंड इट मेक्स या make clusters from unlabelled data. ये तीन में से मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और इसके चार स्टेप्स थे जो कल हमने देखे थे कि सबसे पहले सेंट्रॉइड बनते हैं, फिर असाइनमेंट होती है सेंट्रॉइड के ऊपर डेटा की, फिर इस रिकैलकुलेट होते हैं, फिर इटरेशन होती है, और उसके बाद में हमारे पास टोटल एडजस्टमेंट आ जाती है कि क्लस्टर कौन सा किसके साथ बिलोंग करता है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे अगर स्टार्ट की जाए coding तो हम sklearn से k-means को इंपोर्ट करते हैं और ये क्लस्टर्स की एक एपीआई के अंदर से निकल के आती है, ठीक है। और अगर हम सॉरी क्लस्टर के यहाँ पे जो sklearn की लाइब्रेरी है उसके अंदर ये वाली क्लास है हमारे पास क्लस्टर, उसके अंदर k-means का फंक्शन है, उसके अंदर ये निकल के आएगी। और यहाँ पे डेटा सेट्स हम जो लेंगे इस वक्त ब्लॉब्स का डेटा लेंगे, ये ऑलरेडी वहाँ पे डेटा पड़ा हुआ है just to show the clusters. और फिर हम मैटप्लॉटलिब से इन्हें प्लॉट करके देखेंगे कि क्लस्टर्स प्लॉट कैसे होते हैं। आज के लेक्चर में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि आप बेसिक क्लस्टर्स को किस तरीके से ऑब्जर्व करते हैं, फिर ये दिखाया जाएगा कि क्लस्टर्स के टू डी प्लॉट कैसे बनाए जाते हैं, फिर ये दिखाया जाएगा कि क्लस्टर्स k-means की बेस पे हम किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं कि ऑप्टिमम नंबर ऑफ क्लस्टर्स कौन से अच्छे हैं, और k-means के अंदर एल्बो मेथड और सिल्वर्ट मेथड की बेस पे। फिर उसके बाद हम ये देखेंगे कि ईडीए के अंदर ये हमें कैसे हेल्पफुल साबित होते हैं, फिर प्लॉटली के ऊपर ये ड्रॉ करेंगे, and we will learn a lot of things about k-means clustering today. At the end मैं आपको k-means और के k-means प्लस प्लस के बारे में बताने वाला हूँ। एग्जाम्पल्स में ये हमने यहाँ पे ये वाला डेटा लिया from k-means cluster import k-means, ठीक है। ये लेने के बाद हमारे पास एस के लर्न से हमने ब्लॉब्स का डेटा ले लिया और ये प्लॉट प्लॉट मैट प्लॉट लिब के ऊपर हम इसको प्लॉट करेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, सैंपल डेटा सेट ब्लॉब्स के थ्रू हम जनरेट कर लेते हैं। दिस इज समथिंग कि आप इससे सिंपली अपना डेटा जनरेट कर सकें और कुछ नहीं है। ये वही चीज़ है कि एक्स और वाई थ्रू आप इसमें बना लेते हैं और उसकी बेस पे आप चेक करते हैं। मेक्स ब्लॉब एक आप ये कह लें कि डेटा सेट के अंदर आप अपनी मर्जी से सैंपल्स दे के, सेंट्रॉइड्स दे के, क्लस्टर का स्टैंडर्ड डेविएशन या उसकी जो वेरिएशन है वो दे के आप बेसिकली चार ब्लॉब्स बना रहे हैं या क्लस्टर बना रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे k-means को इनिशिएट किया जैसे हम बाकी एल्गोरिथम करते थे। और ये इंपॉर्टेंट चीज़ है माइंड में रखने वाली कि जब भी हम फिट करते हैं एक अनसुपरवाइज्ड लर्निंग एल्गोरिथम को, वी डोंट यूज वाई, ये सिर्फ और सिर्फ फीचर्स के ऊपर अप्लाई होता है, ठीक है। So we are applying this on X. X क्या है इसके अंदर, वो एक डेटा सेट है जो फीचर्स का है, ठीक है। एंड देन हमने क्या किया, जब हम इसको अप्लाई करते हैं तो जाहिर बात है हमारे पास लेबल्स आ जाते हैं। किस चीज़ के लेबल्स? हम हमारे पास जो क्लस्टर्स बनते हैं ना वो लेबल्स की बेस पे बनते हैं। से फॉर एग्जांपल हमारा डेटा जो है वो चार चीज़ों के अंदर डिवाइड हो गया, वन टू थ्री और फोर के अंदर, यानी कि हमारे चार क्लस्टर बने हैं, पहला दूसरा तीसरा और चौथा। तो होता क्या है, पहला दूसरा और तीसरा चौथा जो क्लस्टर बना है ना, ये एक आप सेपरेट अपने डेटा के अंदर लेबल्स भी इसके लगा सकते हैं, जिससे आपको पता चलता है कि आपका सारे का सारा डेटा चार लेबल्स की तरीके से डिवाइडेड है। और जिस डेटा के आप सामने आपके पास लेबल वन आएगा, इसका मतलब है ये एक किस्म का डेटा है। जिसके लेबल के सामने टू आएगा, ये समझ आएगा कि ये दूसरे किस्म का डेटा है। We will look into this in details, और उससे पहले लेकिन यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारे पास annotate delete and yes, so ये वही चीज़ है, यहाँ पे k-means के लेबल्स जो हमने ले लिए, सही है। और बेसिकली इसको मैंने ऐड नहीं किया एक नए डेटा के, सॉरी ये जो नया हमारा डेटा फ्रेम है उसके अंदर हमने कॉलम नहीं ऐड किया यहाँ पे, ठीक है। But later on we can add that into a column. यहाँ पे सिंपली मैंने इसको प्लॉट करवाना है and then we will see कि किस तरीके से ये प्लॉटिंग होती है, ठीक है। ये सिंपल इंडेक्सिंग यूज की है। अगर आपकी इंडेक्सिंग में अभी भी आप कमजोर हैं so please look into the indexing lecture या पांडास की जो बेसिक टेन मिनट्स की लाइब्रेरी है उसे ज़रूर देखिएगा। तो मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ तो क्लस्टर्स कुछ इस तरीके से शो होते हैं हमारे पास। ये हमारे पास क्लस्टर्स बने हुए हैं, चार क्लस्टर बन गए हमारे पास, ठीक है। तो हमने ब्लॉब्स जो बनाए थे वो यही इसी बेस पे बनाए थे, चार क्लस्टर्स के ब्लॉब्स हमने बना लिए थे। तो डेटा आपका इस तरीके से डिवाइड होता है। अब मुझे एक बात बताएं कि डेटा जब डिवाइड कर रहे हैं हम, तो हमारे पास किस किस्म का प्लॉट होना जरूरी है? बार प्लॉट, बॉक्स प्लॉट या स्कैटर प्लॉट? स्कैटर प्लॉट क्यों? क्योंकि इससे हमें विजुअलाइज कर सकते हैं हर डेटा पॉइंट को कि ये किस एक क्लास के अंदर या किस एक क्लस्टर के अंदर जा रहा है, ठीक है। और सेंट्रॉइड भी तो इसी बेस पे हम मेजर कर सकते हैं ना, उनका डिस्टेंस और सारी चीजें। तो scatter plot is one of the important plots when we are dealing with k means clustering. Okay जी, तो हमने ये तो कर लिया। अब यही काम हम डायमंड्स के डेटा सेट पे करते हैं। कुछ बड़ा डेटा सेट है, मैंने कोड्स वगैरह सारे रन करके एक दफ़ा देख लिए हैं, कोई तीन मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन वी विल सी कि यहाँ पे क्या बनता है, ठीक है। यहाँ पे जो एक्स और वाई एक्सिस थे ना पहले डेटा में, वो ऑटोमेटिकली उस हिसाब से यहाँ पे प्लॉट हुआ है। So we don't need to be worried कि यार ये जीरो में क्यों है, माइनस में क्यों है, प्लस में क्यों है। ओके, तो डायमंड के डेटा सेट के लिए बेसिकली मैंने पांडास, नमपाई, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न और k-means मैंने यहाँ पे पांच लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली, राइट। फिर मैंने डायमंड का डेटा सेट इंपोर्ट कर लिया। अब डायमंड के डेटा सेट में मैंने कैरेट और प्राइस की बेस पे क्लस्टर बनाने, यानी कि दो चीजों की बेस पे हम clustering करने वाले हैं। अगर आपको डायमंड के डेटा सेट का नहीं पता कि वो कैसा दिखता है तो मैं यहाँ पे आपको उसको पहले दिखा देता हूँ। It is something like this, ये है, ठीक है। इसमें क्या है जनाब, आपके पास कैरेट भी एक न्यूमेरिक वैल्यू है और प्राइस भी एक न्यूमेरिक वैल्यू है। हमने दोनों के बेस पे, कैरेट और प्राइस के बेस पे क्लासेस बना दी डायमंड की, ठीक है। नाउ वी विल सी कि यहाँ पे कैरेट और प्राइस दो न्यूमेरिक वैल्यू हमने एक्स में ले ली, and then what we can do, k means और k-means के नंबर ऑफ क्लस्टर्स हमने पांच दे दिए, ठीक है। मतलब चौवन हजार का डेटा है, पांच या छह या सात आप उसकी बेस पे दे सकते हैं। अब अगर आपको बाकी कॉलम्स का पता है ना, तो नंबर ऑफ क्लस्टर्स यूजुअली आप कैटेगोरिकल वेरिएबल्स की यूनिक वैल्यूज को देखते हुए असाइन करते हैं। अगर categorical variable for example cut के अंदर यूनिक वैल्यूज पांच या छह हैं, तो it's always better to give five clusters, अगर आपको डेटा का पहले से पता है तो। अगर क्लैरिटी आपके पास छह या सात टाइप की है तो उससे ज्यादा क्लस्टर ना दीजिएगा। अगर आप देंगे तो वो एक रैंडमनेस आ जाएगी डेटा में, and then you can not see कि ईडीए के अंदर क्या चल रहा है। तो इसी वजह से मैंने पांच क्लस्टर दिए हैं, देन वी विल सी कि ये कैसे डिवाइड करते हैं। वही चीज हमने फिट किया उसके ऊपर, फिर यहाँ पे हमने उसके लेबल्स निकाल लिए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे फिट करने के बाद हम k-means के लेबल्स लेते हैं फॉर ईच डेटा पॉइंट। ये k-means का मतलब भला क्या है, आपने एल्गोरिथम लगाया ये वाला और ट्रेन किया, ट्रेन करने के बाद आपके पास जो क्लस्टर के नंबर्स आए हैं ना, वैल्यूज आई हैं हर डेटा पॉइंट की, वो यहाँ पे हमने लिख ली। लिखने के बाद हमने क्या किया, हमने उसको एक सेपरेट कॉलम में भी ऐड कर दिया जिसका नाम ही हमने लेबल्स रख दिया।
सही है। तो यहाँ तक अगर k-means clustering आप खुद से कर लेते हैं ना, देन एट द एंड आपको प्लॉट करना खुद से भी आसान हो जाता है, ठीक है। तो यही हमने किया यहाँ पे। हमने क्या किया है, plot the data with different colours for different clusters. हमने जो कलर्स थे ना मैटप्लॉटलिब के थ्रू, वो लेबल्स को असाइन कर दिया। तो हुआ क्या, अब ये देखिएगा, कुछ इस तरीके से हमारे पास ग्राफ बन जाएगा कैरेट और प्राइस का, सही है। अब अगर आप गौर करें तो हर एक पॉइंट जो है आपको कुछ शो कर रहा है यहाँ पे, अगर आप गौर करें तो, ठीक है। मतलब ये एक दो तीन चार पांच क्लस्टर्स बने और हर एक को हमने कुछ लेबल असाइन किए हैं बेस्ड ऑन द क्लस्टर्स। ये जो क्लस्टर्स है ना, पांच क्लस्टर, ये डेटा फ्रेम के लेबल्स में चले गए हैं। अगर आपको नहीं समझ आई कि लेबल्स कहाँ पे हैं, तो अगर आप डी एफ डॉट हेड दोबारा करें ना, मैं तीन वैल्यूज को करता हूँ, ये चेक करें आपके लेबल्स फिर रहे, ये एक नया कॉलम ऐड हो गया उसके अंदर। ये कॉलम पहले वहां पे नहीं था, हमने क्लस्टर्स बनाने के बाद उनके नंबर्स जो हैं यहाँ पे दे दिए, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे डी एफ डॉट, अब अगर मैं यहाँ पे करता हूँ लेबल डॉट और यूनिक वैल्यूज अगर मैं दूं तो लेट्स सी, ये हमारे पास आती है one two zero one two three four, मतलब कि पांच क्लस्टर्स हमारे बने हैं, राइट। तो ये क्लस्टर्स के लेबल्स जो हमने दिए, जो मैंने अभी आपको दिखाया, ये यहाँ पे हमारे पास इस तरीके से आ जाते हैं। अब अगर आप चाहें तो सिर्फ इनकी बेस पे भी आप ड्रॉ कर सकते हैं कि पहला लेबल कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तीसरा कौन सा है, चौथा कौन सा है, पांचवा कौन सा है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे एक प्लॉट ड्रॉ करना चाहूँ, अब एस एन एस डॉट, उसको मैं कहता हूँ बॉक्स प्लॉट या बॉक्सन प्लॉट, एक्स पे मैं रख लूँ लेबल्स, वाई पे प्राइस, तो मेरे पास हर लेबल की, हर क्लस्टर की प्राइस आ रही है मेरे पास। समझ आई? तो हम इसके साथ बहुत अच्छे तरीके से मतलब अपना जो काम है वो ले सकते हैं। अगर मैं इसी को बॉक्स प्लॉट बनाऊं यहाँ पे लुक, तो हमारे पास डिफरेंट क्लस्टर्स की प्राइस की बेस पे डिफरेंट प्लॉट्स बन गए। अब जरूरी नहीं है कि लो प्राइस वाले का पहला क्लस्टर बनना है, it can come under third criteria. यही तो वजह थी जब मैंने यहाँ पे, यहाँ पे डी एफ डॉट हेड किया, कहाँ गया वो, दिस वन, तो स्टार्ट में जिनकी प्राइस कम थी वो तीसरे क्लस्टर में आ रहे हैं। और अगर आप गौर करें जब मैंने इसकी यूनिक वैल्यूज निकाली थी तो लोवेस्ट थ्री पे है, फिर जीरो है, फिर टू है, फिर वन है, फिर फोर है। यही चीज तो यहाँ पे है ना, थ्री जीरो टू वन फोर, ऐसे ही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि प्राइस का पहला क्लस्टर ये बना, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये। और अगर मैं इसी के नंबर्स ऑफ क्लस्टर मैं चेंज कर दूं, यहाँ पे मैं दस कर दूं, अब मैं इसको रन करता हूं, रन हो गया, ये देखें आपका पहला प्लॉट तो कुछ इस तरीके से क्लस्टर्स बन के आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं दोबारा से प्लॉट करूंगा तो ये क्लस्टर्स बन गए रैंडमली। सही हो गया। क्यों? क्योंकि आपने कैरेट और प्राइस दोनों चीजों को काउंट किया। अगर आप सिर्फ एक को करते तो इसके डिफरेंट क्लस्टर्स बन सकते थे। मतलब अगर मैं यहां पे कैरेट को रिमूव करूं, ठीक है, और इसको रन करूं, रन करने के बाद अब यहां पे क्या सीन हो रहा है, single positional indexer is out of bound. मतलब क्या, हमारे पास सिंगल वैल्यू का क्लस्टर नहीं बनता अनटिल अनलेस हम बताएं कि कहां कहां पे क्लस्टर बनाने हैं। कुछ समझ आई बात की? मतलब जब उसे मैं प्लॉट नहीं कर पाऊंगा तो क्लस्टर कैसे बनाऊंगा, सिंपल सी बात है। स्कैटर प्लॉट नहीं बनेगा तो मैं क्लस्टर कहां पे बनाऊं, कैसे मैं असाइन कर दूं कि ये एक दूसरे से मिलते हैं। तो यहां से हमें क्या सीन समझ आया, हमें ये बात पता लगती है कि जब भी आप clustering करते हैं you should have at least a plotting variable other than the known variable. तो यहाँ पे अगर मैं अब कैरेट को करता हूँ, एक्स और वाई एक्सिस मेरे पास आ गए because of two dimension of the data. Now it should work and it is working. अब आप चेक करें, कैरेट मेरे पास पहले आ रहा है, प्राइस यहाँ पे आ रहा है, यानी कि प्राइस की बेस पे क्लस्टर बन रहे हैं on carat, something like that. अगर गौर की जाए, सॉरी इसके लेबल्स भी मैंने उल्टे कर दिए, पहले मुझे इसके लेबल सेट करने दें, मैं उल्ट कह गया हूँ because of the labels and then I came to know कि ये मैंने गलत की है कैरेट। नाउ आपके जो क्लस्टर्स बने हैं ना वो एक्स और वाई एक्सिस फ्लिप्ड हो गए हैं, ठीक है। कैरेट वही रहेगा, मैं वही कहूँ, मैंने कहा एक दो प्राइस आ रही है, प्राइस तो इतनी नहीं होती। सो, आपका ये फ्लिप्ड बन गया। अगर मैं यहाँ पे अब लेबल्स असाइन करूँ, स्टिल दे आर रैंडम। अगर मैं यहाँ पे हेड करूँ, still they are according to the price. और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये मेरे पास दस क्लस्टर्स बन चुके हैं, समथिंग लाइक दैट। तो आप प्लॉट के अंदर उनको असाइन भी कर सकते हैं कि zero one two three four की ऑर्डर में आ जाए। So this is how you make clusters, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पांच ही रहने देता हूँ फिलहाल के लिए, और ये प्लॉट कोई भी आप बना सकते हैं यहाँ पे based on the labels, and then you can also see the data, ठीक है। और ये उसकी यूनिक वैल्यूज आ गई। नंबर ऑफ क्लस्टर्स अगर आप फर्दर चेंज करना चाहें और एक्स के अंदर बाकी चीजें भी ले आए, carat, price, cut, colour, clarity, you can also include the categorical data, but there is a but, but you have to get the dummies values, यानी कि हॉट इनकोडिंग करनी पड़ेगी। वन हॉट इनकोडिंग कर लें, लेबल इनकोडिंग कर लें, कोई भी इनकोडिंग कर लें, इट्स फाइन। मैंने यहाँ पे पांडास की गेट डमीज यूज की, क्लस्टर्स मैंने पंद्रह बजाय बनाए हैं यहाँ पे, पंद्रह के बजाय मैं पांच कर लेता हूँ फिलहाल के लिए, जस्ट टू शो यू। अब मैंने एक्स पे लगाया और एक्स में कितने वेरिएबल हैं, एक दो तीन चार पांच। लगाने के बाद मैंने लेबल्स लिए, लेबल्स लगाने के बाद मैंने प्राइस और कैरेट को यहाँ पे दोबारा से प्लॉट किया।
And it will show something like this based on the clusters जो हमने सभी की बेस पे बनाए, ठीक है। प्राइस और कैरेट के क्लस्टर ये बने, प्राइस और कैरेट। अब आपको लग रहा होगा कि ये पीछे वाली जो एग्जाम्पल है ये तकरीबन सेम सेम ही हो गई है, वही क्लस्टर वहां पे बने थे वही वहां पे बने, ऐसे लग रहा है ना आपको? क्यों? क्योंकि हमने कैरेट और प्राइस को यहाँ पे ड्रॉ किया है। अगर मैं यहाँ पे से फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कैरेट और प्राइस, ये हमारे पास दो कौन से हैं, न्यूमेरिक वेरिएबल, ठीक है। फिर कट, कलर एंड क्लैरिटी, ये हमारे पास क्या है जी, categorical variable. Is it possible to draw a categorical variable when you are showing the clusters? Let's look into that. अब मैं कहता हूं कि कैटेगोरिकल को प्लॉट कर सकते हैं क्या न्यूमेरिक पे? हम करके देखते हैं कट को और प्राइस को, ये दोनों को हम करके देखते हैं बेस्ड ऑन द लेबल्स। क्या होता है? ये होता है। फिर ये क्या हो रहा है, ये हमारे पास एक्स और वाई पे प्लॉट वैसे ही हुआ है, बट इट इज शोइंग कि हमारे पास कट की जो वैल्यूज है, नहीं sorry, cut price labels 1 2, let me see, 0 1 2 हमने लिया यहाँ पे, दिस इज नॉट कट, 0 हमारा कैरेट है, 1 2 ये कलर है हमारे पास, क्योंकि हमने यहाँ पे 2 इंडेक्सिंग की है, ये हमारे पास कलर है। अच्छा जी, तो ये हमारे पास बेसिकली कलर की बेस पे ये क्लासेस बन जाती हैं, 1 2 3 4 5। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमने चीज यहाँ पे प्लॉट की है उसकी बेस पे हॉट इनकोडिंग हुई पड़ी है, ठीक है, और वो हमें यहाँ पे डेटा दे रहा है। सिंपली ये कहने की बात यह है कि क्लस्टर्स जो हैं आप न्यूमेरिकल डेटा के बेस पे बना सकते हैं, कैटेगोरिकल डेटा की बेस पे आप सिर्फ उनको एक्स में अगर रखना चाहें you can add them there, लेकिन जो क्लस्टर्स हैं वो ज़्यादातर न्यूमेरिकल डेटा को ज़्यादा वेटेज देते हैं। उसकी रीज़न क्या है कि आपका वो ज़्यादा फैला हुआ डेटा होता है, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा आप कैटेगोरिकल वेरिएबल्स रख देंगे और न्यूमेरिक नहीं होगा then it may produce some errors और सेंट्रॉइड्स का पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि हम न्यूमेरिक डेटा पे ज़्यादातर काम करते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके पास ये आता है, so which kind of input variables can we take in k-means clustering? That is your assignment. Input variables की बात हो रही है।
ये जो है ना आपके इस क्वेश्चन का आंसर दे देगा, and this really easy to understand, ठीक है। न्यूमेरिक मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। कैटेगोरिकल आएंगे, इनकोड करने के बाद उनका क्या इंपैक्ट होता है, you have to look into that one, simple. Okay, अब ये हमें ईडीए में कैसे हेल्प करते हैं, अब इसकी बात पे चलते हैं। जब हम क्लस्टर्स को लेबल्स में ऐड करके एक डेटा सेट के अंदर ऐड करते हैं ना, सॉर्टेड करने के बाद, तो समथिंग लाइक दिस हैपन्स। ये हमारे पास इस तरीके से डेटा आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे स्टार्ट करूं तो हमने क्या किया, यहाँ पे सबसे पहले डेटा जो है एक्स जो है हमने वो सेपरेट कर लिया, कैरेट और प्राइस, उस पर हमने machine learning लगाई, हमने फिट किया, फिर हमने प्रेडिक्ट किया लेबल्स और लेबल्स को एक्स्ट्रा ऐड कर दिया 0 1 2 3 4 5 की शक्ल में। फिर हम उसको हेड करते हैं तो समथिंग लाइक दिस हैपन्स, अगर आप हेड देखें। और देन हमने क्या किया, जो यूनिक क्लस्टर्स हैं उनको सॉर्ट करके हमने प्रिंट कर दिया। जो हमने पहले काम किया था वही काम यहाँ पे किया। अब ये लेबल्स की जो क्लासेस है ना, दिस विल शो अस कि आपका डेटा किस तरीके से डिवाइडेड है, if you can plot this, ठीक है। और प्लॉट कैसे करना है उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप अभी एक चीज देखें which is called coordinate plot, polar coordinate plot. अगर आप जरा, अ, लिखें गूगल के ऊपर कि पोलर कोऑर्डिनेट प्लॉट क्या होता है और उसको किस तरीके से हम, अ, यूज करते हैं टू एक्सेस के आपका डेटा किस तरीके से डिवाइडेड है, then it will show you a bigger picture कि आप किस तरीके से डेटा को देख सकते हैं, ठीक है। और ये आप, अ, बेसिकली प्लॉटली के अंदर इसे यूज कर सकते हैं। इसको बोलते हैं parallel coordinate, not polar, sorry for that, parallel coordinate plots. Parallel coordinate plot मतलब मैं यहाँ पे अगर लिखूं make a parallel coordinate plot using plot, बहुत आसान है अगर आप देखें तो। अगर मैं import plotly dot express as px कर लूं, fig is equal to px dot parallel coordinates और यहाँ पे डायमंड करके colors is equal to ये वाला कर देते हैं and fig dot show।
ये प्लॉट है जी, और ये अक्सर औकात बंदों के होश हवास उड़ा देता है। रीज़न ये है कि इसकी बेस पे आप पूरे के पूरे डेटा को देख सकते हैं कि किसके ताने बाने किस ताने बाने के साथ जुड़े हुए हैं। आप पूरा अंदाज़ा लगा सकते हैं based on the cluster system. जो आपने क्लस्टर्स बनाए हैं these are under labels, ठीक है, बाकी आपकी प्राइस और बाकी चीजें। अगर आप गौर करें, आपने प्राइस की बेस पे बनाए थे और कैरेट की बेस पे बनाया था, ऐसे ही है। तो आप गौर करें तो मेजर जो क्लस्टर बना है ना आपका, प्राइस की बेस पे जा रहा है, जीरो से वन तक, फिर हल्का सा लाइट, फिर हल्का सा लाइट, फिर आगे so on and so forth जाता रहा है, ठीक है। सो आपको यहाँ पे डेटा का लिंक समझ आता है, मल्टी कोलिनियरिटी समझ आ जाती है, जो मैंने कल आपको बताया था कि डेटा किस तरीके से आपस में जुड़ा हुआ है। आप क्या आउटपुट ले सकते हैं इस प्लॉट से? अगर डायमंड्स का डेटा सेट देखा जाए पचास हजार प्लस रोज का, तो हमें मेजर आउटपुट क्या मिलती है? जो हमारे पास clustering हुई है यहाँ पे zero one two three four, ये इस तरीके से clustering जा रही है, ठीक है, और वहां से हमारे पास चीजें निकल रही हैं। अब यहाँ पे आप ये भी तो अंदाजा लगा सकते हैं ना इस प्लॉट से कि कौन सा डेटा गलत क्लस्टर में गया हुआ है, लगा सकते हैं ना इजीली। अगर मैं आपको मिसाल दूं यहाँ पे तो आपको ज्यादा समझ आ जाएगा। एवेल्युएशन से पहले अगर आप गौर करें, ये इसके दो थ्रेड यहां से क्यों मिल रहे हैं और बाकी सीधे क्यों गए हैं, और ये तीसरा यहाँ पे क्या करने गया, ठीक है। फिर इसके दो थ्रेड सेपरेट क्यों हो रहे हैं अपनी पूरी लाइन से, फिर ये एक थ्रेड क्यों सेपरेट हो रहा है, फिर अगर यहां से देखा जाए ये वाला थ्रेड क्यों सेपरेट हो रहा है। सो it shows कि यार आपने जो क्लस्टर्स बनाए हैं वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं है। देयर आर फ्यू पॉइंट्स जो खींच के अपनी तरफ ले लिए गए हैं, लेकिन वो इससे बिलोंग नहीं करते, ठीक है। इसकी एक और मिसाल मैं आपको देता हूं। आप गौर करें कि प्राइस की बेस पे अगर क्लस्टर बने हैं, एक क्लस्टर, दो क्लस्टर, तीन क्लस्टर्स, चार एंड पांच, ये बड़े हमें क्लियर नजर आ रहे हैं और एरर के चांसेस भी बहुत कम है। वजह यह है कि इसकी बेस पे तो प्लॉट बना है ना सारा, सही है। तो अगर हम बाकी पॉइंट्स को देखें तो हम एक अंदाजा लगा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्राइस का क्या रोल है आपके फॉर एग्जाम्पल एक्स वैल्यू का या वाई वैल्यू या जी वैल्यू डेप्थ का, तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि लोएस्ट प्राइस जो है वो लोएस्ट एक्स और जी वैल्यू और वाई वैल्यू देगी आपको, ठीक है। हाईएस्ट प्राइस जो है वो आपको ज्यादा एक्स वाई जी की वैल्यू देगी, जो डेप्थ, विड्थ और उसका जो मतलब पूरा डायमंड का जो एक क्वालिटीज होती हैं, इन तीन चीजों पे डिपेंड करती है। इसके अलावा अगर टेबल पे जाएं तो इतनी खास इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिल रही, अगर आप गौर करें कि मिल रही है।
क्या ख्याल है, आपको मिल रही है कोई खास इंफॉर्मेशन यहाँ पे टेबल के ऊपर? डेप्थ पे देखा जाए तो आपको मिल रही है कोई इंफॉर्मेशन? कैरेट आपके पास 1 2 3 4 5 है, ये इंफॉर्मेशन आपको क्या दे रही है? मतलब ये स्केल है, स्केल के अंदर आपके पास कैरेट छुपे हुए हैं। अगर मैं अब आपको एक चीज दिखाता हूं कि अगर मैं क्लस्टर ज्यादा बना देता ना तो क्या हाल होता हमारे ईडीए एनालिसिस का। अगर यहाँ पे क्लस्टर्स हम कर लेते हैं 15, मैं इसको रन करता हूँ, करने के बाद ये हमारे पास क्लस्टर्स आ गए। अब देखिएगा इसका बेचारे का क्या हाल होता, चेक करें जरा, गड़बड़ मच गई ना। तो हमें क्या अच्छी समझ आ रही है, स्पेसिफिकली ज्यादा हो गया, लेकिन बेसिकली ईडीए के अंदर हम ब्रॉडर लेवल पे चीजों को देख के पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट आपको इन्फॉर्मेशन तो देता है, but you need to be very careful about the information जो आप वहां से गेन कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसको बना से बना सकते हैं और एक वेरिएबल की बेस पे दूसरे वेरिएबल्स का लिंक चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब एक और इससे इंफॉर्मेशन हम कैसे ले सकते हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे 3 क्लस्टर्स बनाता हूँ, मे भी हमें अच्छी इंफॉर्मेशन मिल जाए। 3 क्लस्टर्स बनाए हैं तो कुछ फर्क पड़ रहा है अभी भी कि नहीं, कुछ समझ आ रही है ना। अभी ये भी क्लियर हो गया हमारे पास, ये वाला तो क्लियर था, ये भी थोड़ा सा क्लियर हो रही हैं चीजें। स्टिल कुछ चीजें मिसिंग है, येलो में भी और इसमें भी मिक्स हुई पड़ी है, लेकिन इजीली अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं। तो अगर मैं नंबर ऑफ क्लस्टर्स यहाँ पे 2 कर लूं, just a minute, let's see हम क्या यहाँ पे अचीव कर पाते हैं। फिर अब चेक करें तो यहां से आपको समझ आ रही होगी लेबल्स आपके पास कितने हैं और किस तरीके से वो दोनों प्लॉट कर रहे हैं आप, ब्लू एंड येलो। प्राइस की बेस पे मिड लेवल पे आपने आके इसमें कट लगाया, ठीक है, और एक्स की वैल्यू भी सेपरेट हो रही है, वाई की भी कुछ सेपरेट हो रही है और जी की भी, लेकिन जो पंगा पड़ रहा है स्टिल डेप्थ में पड़ रहा है और कैरेट में। आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि डेप्थ में कोई फर्क नहीं पड़ता प्राइस की बेस पे, क्योंकि वो सारी ओवरलैप अभी भी कर रही है। अगेन आपका टेबल का भी यही आर्गुमेंट हो सकता है, फिर कैरेट के अंदर भी। तो इसी तरह अगर आपके पास डेटा के अंदर कोई डायमेंशन 50 से ज्यादा हो तो आपको आसानी से पता नहीं चल जाएगा कौन सा मल्टी कोलिनियरिटी इफेक्ट है, कौन चीज किसके साथ कितनी कोरिलेट कर रही है। So this is one of the applications. अब हम ये देखते हैं कि ये जो हम नंबर लगा रहे थे 15, 10, 5, 7, 8, ये हमें कहां से पता चलेगा कि बेस्ट नंबर कितना है, जो कल हमने चेक किया था थ्योरेटिकल पार्ट के अंदर, ठीक है। लेट्स सी, एल्बो मेथड पहला आता है हमारे पास, जो मैंने कल भी आपको बताया था। एल्बो मेथड हमें क्या बताता है, एक ग्राफ बना के देता है जिससे हमें पता चलता है हम इनर्शिया को लेफ्ट साइड साइड पे यानी कि वाई एक्सिस पे रखते हैं और हमारा जो एक्स एक्सिस पे है वो नंबर ऑफ क्लस्टर्स आते हैं। तो मेरे पास पांडा, सीबॉर्न, प्लॉटली, मैटप्लॉटलिब सॉरी एंड के मीन्स, ये चार लाइब्रेरीज हैं। डायमंड का डेटा सेट हमने लिया, तीन बेसिस पे हम रेलिवेंट फीचर्स को सिलेक्ट करते हैं, कैरेट, डेप्थ एंड प्राइस, तीन कर लिए यहाँ पे। आप चार कर सकते हैं, पांच, जितने भी आप फीचर्स चाहें कर सकते हैं। इन तीन की बेस पे हमने फीचर्स एक्सट्रैक्ट कर लिए एक्स में से, ठीक, एक्स के अंदर। और अब अगला काम हम क्या करते हैं, k-means clustering, यानी कि के वैल्यू और इनर्शिया की वैल्यू हम सेपरेट दे देते हैं, ठीक है। इनर्शिया की मैंने एक लिस्ट स्टार्ट कर ली है खाली, अभी इनर्शिया का बताया नहीं क्या होता है। ये डब्ल्यू एस सी, वो जो, जो है ना with in cluster W C S S, वो चीज़ है inertia, within cluster sum of squares, ठीक है। के वैल्यू हमने रेंज बता दी है जी, एक से ग्यारह तक रखो के की वैल्यू, ठीक है। लेट्स सी, अब फॉर के इन के वैल्यूज, यानी कि के वैल्यूज के अंदर जो के है उसकी बेस पे k-means को हमने बताया है कि भाई आप सभी पे रन करो k-means का एल्गोरिथम। पहली चीज फॉर लूप की समझ आ रही है ना, हमने एक से ग्यारह तक बताया, हमने कहा यार सभी को रन करो, सबसे पहली एंड फॉरमोस्ट थिंग। दूसरी चीज क्या है, इन सभी को फिट करो एक्स पे, जो आप ऊपर करो काम वो एक्स पे फिट कर दो। एक्स क्या है, कैरेट, डेप्थ एंड प्राइस, तीन चीजों पे, ठीक है। फिर हम ये कहते हैं इनर्शियाज डॉट अपेंड, वो अपेंड करो, मतलब इनर्शिया के अंदर जो खाली लिस्ट बनाई है उसके अंदर लिखना स्टार्ट करो वो वाली वैल्यूज जो हर k-means के बाद आती है, हर k-means का इनर्शिया। मतलब ये, ये जो मैंने ऊपर मॉडल ट्रेन किया है ना, ये वाला, ये जो आप देख रहे हैं k-means डॉट फिट, अगर मैं इसका इनर्शिया निकालना चाहूं तो कुछ इस तरीके से निकलेगा, k-means डॉट इनर्शिया, ये इनर्शिया है उस k-means का, ये जो मैंने ऊपर k-means का एल्गोरिथम ट्रेन किया था। मैं यही कह रहा हूं कि एक से लेके ग्यारह तक सारे k-means रन करो नंबर ऑफ क्लस्टर्स पे, और हर किसी का इनर्शिया पकड़ो, पकड़ने के बाद ये लिस्ट के अंदर अपेंड कर दो, यानी कि पेस्ट कर दो। फॉर एग्जांपल पहले का आया बारह इकसठ पॉइंट वन, दूसरे का आया चौसठ इशारिया बारह, समथिंग लाइक दैट। तो सो ऑन हम ग्यारह का पूरे का लगाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास दो वैल्यूज हो जाएंगी, एक होगी इनर्शिया हमारे पास और दूसरा के की वैल्यू। सिंपली हमने इन दोनों को प्लॉट कर देना है, सिंपल प्लॉट करना है और हम देखते हैं कि इसमें क्या आता है, ठीक है। इसी को एल्बो मेथड बोलते हैं। वाई एक्सिस पे हमने इनर्शिया और एक्स लेवल पे हमने के की वैल्यू को प्लॉट कर देना, and it will train the model and show us something like this. ये एल्बो बनती है, कोनी जिसे मैं बोल रहा था।
ठीक हो गया, इसको हम कोनी बोलते हैं। अब यहां पे आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सा पॉइंट ऐसा है जो बेस्ट नंबर ऑफ क्लस्टर्स हैं। आपकी कोनी जो है पीछे से अगर आप देखें, गौर करें, ये जो हिस्सा होता है यहां से यहां तक, क्या इसमें कोई खम होता है? ऊपर से यहां तक कोई खम है जहां पे जोड़ है, सीधी है ना? तो इसका मतलब जहां से खम स्टार्ट होगा वो हमारा नंबर ऑफ क्लस्टर्स बेस्ट होंगे। समझ आई बात की? कभी ऐसा हुआ कि किसी की कोनी जो है वो हॉकी की तरह टेढ़ी हो? नहीं ना, क्योंकि उसमें जो दो हड्डियां हैं वो सीधी रहनी है। तो ये पॉइंट याद रखने के लिए याद रखें कि यहां से सीधी आ रही है, इधर से कुछ टेढ़ा मेढ़ा होना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। बाकी आगे जाहिर बात है, यह भी, ये भी पॉइंट ले सकते हैं, ये भी ले सकते हैं, लेकिन हमने वो वाला पॉइंट लेना है जहां पे इनर्शिया जो है हमारा वो नंबर ऑफ क्लस्टर्स की बेस पे चेंज होना स्टार्ट हुआ है, इन अ वे कि एल्बो मेथड बनना स्टार्ट हुआ है। अब ये क्यों लिया जाता है अभी देखते हैं। अगर मैं इसी चीज को एक्स्ट्रा एक ऊपर लाइन ड्रॉ करना चाहूं तो मैं क्या करूंगा, पहले तो प्लॉट बना लिया सारा, अब मैं find the elbow point, elbow point find करना चाहता हूं, ठीक है। उसके लिए ये एक छोटा सा आ, हम लूप लगाते हैं फॉर आई इन रेंज, जिसमें इनर्शिया की पूरे की लेंथ निकाल लेते हैं और जहां पे हमारे पास इनर्शिया के अंदर खम आता है वो हमें बता देता है based on the difference in index, ठीक है। तो इसको बड़ी डिटेल में हम देखेंगे, बट पहले मैं आपको प्लॉट दिखा दूं कि एंड पे हमारे पास क्या बनता है। So it shows something like this. ये हमारे पास इस तरीके से एल्बो पॉइंट जो है बन जाता है। आप इसको शो भी कर सकते हैं और आपके पास नंबर ऑफ clustering जो बेस्ट नंबर ऑफ क्लस्टर्स है वो भी शो हो जाता है। अब ये किन चीजों पे डिपेंड करता है, कोनी क्यों हम देखते हैं? अगर आप इस पे जरा गूगल सर्च करें अभी के लिए कि हम एल्बो मेथड में क्यों एल्बो पॉइंट को देखते हैं, वजह क्या है, Why do we look for the elbow point? वो तो हम देखते हैं, तो find the number of clusters तो करते ही हैं। एल्बो पॉइंट ही क्यों, हम एल्बो जहां पे टेढ़ी होके आगे आ गई है वहां से क्यों नहीं देखते?
ये ज़रा सर्च करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी इसकी। अंदाज़ा तो मैं भी लगा सकता हूँ, इस वजह से करते हैं क्योंकि वहाँ से डायरेक्ट फ़ौरन से चेंज आ जाती है। अगर हम एल्बो पॉइंट के ऊपर मैं आपको लेके जाऊं तो क्यों हम ये वाला पॉइंट ले रहे हैं, तीन क्यों नहीं ले रहे, वजह क्या है? चार क्यों नहीं ले रहे, पांच क्यों नहीं ले रहे, छह क्यों नहीं ले रहे, दस क्यों नहीं ले रहे, दो ही क्यों हमने बोला है कि एल्बो पॉइंट है? चलें मैं आपको अपनी थ्योरी बताता हूँ। जो एक पेपर मैंने कल आपको भेजा था ना, शायद आपने वो नहीं पढ़ा, वो लेटेस्ट पेपर है 2023 का। अगर आप वो पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो ये कि एल्बो पॉइंट आपको एग्जैक्ट नंबर ऑफ क्लस्टर्स नहीं बताता। ये जो बताता है ना, इसकी अजम्पशन और है कि ये आपको within cluster sum of squares जो है वो कम करने वाला तरीका है कि ये इतने क्लस्टर ले लें, दैट्स इट। अब अगर आप गौर करें ना कि <clears throat> हमारे पास ये जो वैल्यू आ रही है यहाँ पे, और यहाँ से स्टार्ट हुई वैल्यू, अगर मैं ऊपर से देखूं यहाँ से ये वैल्यू स्टार्ट हुई, यहाँ पे आ रही है कंसेक्टिवली सेम स्पीड से सेम चेंज के साथ, ऐसे ही है, सेम चेंज के साथ आ रही है। जैसे ही हम दूसरे पॉइंट पे जाते हैं, यहां से सडन चेंज स्टार्ट होती है and it decreases in a different direction. तो बेसिकली तो वेक्टर का यहाँ पे रोल है कि एक कंसेक्टिव जो वैल्यू आपके पास आ रही है, जैसे ही वो चेंज होती है, इससे आपके पास ओवरफिट होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं।
ठीक है। और अगर आप नंबर ऑफ क्लस्टर्स पहला लिया, एक क्लस्टर लिया, तो एक क्लस्टर तो जाहिर बात है आपको इनर्शिया बहुत ज्यादा देगा कि सारे के सारे सेम जगह पे कैलकुलेट करते हैं। दूसरा जब क्लस्टर आप लेंगे तो इससे क्या होता है, आपके नंबर ऑफ क्लस्टर जो हैं ये बताते हैं कि आपके इनर्शिया की वैल्यू यहाँ पे कंसेक्टिव आ रही है बाकी चीजों के लिए। लेकिन जैसे आप चेंज करते हैं तीसरे क्लस्टर पे तो फौरन से आपकी इनर्शिया की वैल्यू डिक्रीज करना स्टार्ट कर जाती है बहुत ज्यादा। तो अगर आपने इनर्शिया की वैल्यू बिल्कुल ही जीरो करनी है या जीरो के पास करनी है तो या तो ये ओवरफिट हो जाएगा मॉडल या तो अंडरफिट हो जाएगा, बेस्ड ऑन द अजम्पशन कि हम कितने क्लस्टर्स वहां पे ले रहे हैं। अगर हम एक ही क्लस्टर बनाते हैं then it will be overfitting the model के सारे ठीक आ गए हैं, सही जगह पे पहुंच गए हैं। वो जाहिर बात है पूरे के पूरे क्लस्टर को अगर हमने डिवाइड ही नहीं किया तो एक जगह पे आ गया। अगर हम दो बनाते हैं और इनर्शिया की वैल्यू वहां पे ठीक रहती है तो वी विल सी, ठीक है। अगर यहीं पे तीन, तीन पॉइंट आ जाते हैं तो फिर भी हम, हम यही कहते हैं कि जहां से चेंज हो रही है ये तीसरा क्लस्टर है, ठीक है। तो आपने कंसेक्टिव रिडक्शन देखनी है। तो ये मेथड के पीछे थ्योरी यही है कि कंसेक्टिव चेंज के बाद जब सडन चेंज आती है और तो उस पॉइंट को हम सिलेक्ट कर लेते हैं नंबर ऑफ क्लस्टर्स की बेस पे। यहाँ पे कुछ साइंसदान ये भी कहते हैं कि आप भाई तीन नंबर ऑफ क्लस्टर्स भी यहाँ पे चूज कर सकते, चूज कर सकते हैं, ठीक है। रीजन क्या है कि वो कहते हैं कि ठीक है इसके बाद चेंज फिर भी आ रही है। सो यूजुअली क्या होता है, लोग ये कहते हैं कि ये जो दो पॉइंट्स हैं ना इनका मीन ले लें और उसका आधा नंबर ऑफ क्लस्टर चूज कर लें, विच इज राउंड अबाउट 2.5, और वो पॉसिबल नहीं है, हमने डिस्क्रीट नंबर चूज करना होता है। So it's always better to choose 2 and 3 and then find out कि कौन सा बेस्ट काम कर रहा है बेस्ड ऑन द वैल्यूज जो आपके क्लस्टर्स के अंदर चीजें आ जाती हैं। इसी वजह से एक मेथड पे रिलाई करना बेहतर नहीं होता, क्योंकि ये हमें बता रहा है दो और डायग्राम ये भी शो कर रही है कि तीन भी ले लो तो ठीक है, ठीक है। एंड देन पीपल केम और उन्होंने बोला कि भाई हमने ये मेथड नहीं देखना, we will go with another method called silhouette method, ठीक है। सिलुएट मेथड क्या है, ये सिलुएट स्कोर होता है, ये आपको डब्ल्यू सी एस एस यानी कि इनर्शिया के बजाय यहाँ पे सिलुएट स्कोर देता है, जो कल मैंने आपको बताया था माइनस वन, जीरो और वन, याद है ना, जिसमें मैंने एग्जांपल दी थी ना उधर के नहीं ना उधर के रहे, ठीक है, वो वाले। तो सिलुएट स्कोर हमने यहाँ से लिया, वही चीज डेटा फीचर सारा कुछ वैसे ही चल रहा है। रेंज ऑफ क्लस्टर्स हमने कर दिया 2 से 11, जस्ट टू सी कि क्या आता है हमारे पास। यहाँ से 1 से 11 भी मैं कर सकता हूँ, for me it's not a problem, we will see कि क्या बनता है। सिल्वर स्कोर हमने नई स्ट्रिंग यूज की, अब हमने यहाँ पे सिल्वर स्कोर अपेंड किया इनर्शिया के बजाय, वही चीज है, वही चीज है, हमने यहाँ पे सिल्वर स्कोर जो है वो अपेंड कर दिया। And then we plot number of K values और द साथ में सिल्वर स्कोर। लेट्स सी हमारे पास क्या बनता है, ये हमारे पास क्या बन रहा है, लेट्स सी। पहले तो एरर आ रही है, ओके।
It will take some time और ये तकरीबन तीन मिनट लेगा, तीन मिनट सम सेकेंड्स। लेकिन ये आपको ये बता देगा कि आपका सिल्वर्ट स्कोर कैसे आता है और फिर उसके बाद हम चेक करेंगे कि बेस्ट वैल्यू आपने कैसे सेलेक्ट करनी है। तो आपको क्या लगता है ये कितने नंबर ऑफ क्लस्टर्स हमें देगा बेस्ट? अगर इसने भी उतने दे दिए जितने हमें पहले एल्बो मेथड ने दिए थे तो हम क्या करते? लेट्स सी। और यूजुअली इसकी रेंज वही होती है जो अभी आपने बताई है, टू टू फोर। एल्बो मेथड के अंदर जो तीन पॉइंट्स जा रहे होते हैं ना, इसकी रेंज तकरीबन उसके आसपास होती है, इससे ज्यादा या कम नहीं होती। रीजन यही है, वही कंफ्यूजन थी, वही सिल्वर्ट मेथड हमें रिजॉल्व करने को हेल्प कर देता है। So we will see that now. ये टाइम लेगा, मैंने पहले बताया। तो अगर दो या तीन या चार आता है तो it's fine, we are good to go. लेकिन अक्सर औकात आपके पास सिल्वर्ट मेथड जो है वो डिफरेंट चीजें भी आपको देता है। मीन वाइल मैंने आपको एक ब्लॉग सेंड किया है जिसके अंदर seven methods to evaluate clustering, number of clusters in Python. उनको सेवन मेथड्स के थ्रू आप कैसे चेक कर सकते हैं, चीट शीट बनाई है एक बंदे ने। तो आपने अगर उस उसका लिंक देख लिया तो मुझे बताइएगा ज़रा कि आपको वो लिंक मिल चुका है। अगर नहीं मिला तो मुझे फिर भी बताइएगा। उस पर यार कोई रिएक्शन दे दिया करो कि आपने उसको रिसीव कर लिया। कुछ नहीं होता, एक एक लाइक से क्या होता है। वैसे सारा दिन बैठे बैठे फेसबुक, यूट्यूब पे इधर उधर की चीज़ों पे कमेंट भी जाते हैं आप लोगों के। वो सेवन मेथड्स आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जारी बात है अगर हम सभी मैट्रिक्स को अभी देख लेंगे तो आगे हम नहीं चल पाएंगे। So I will just show you two, और उसके बाद बाकी आप वहाँ पे देख सकते हैं, बड़े ईजी हैं। गैप स्टैटिस्टिक भी ईजी है, एल्बो मेथड भी उसने बताया, सिल्वर्ट कोएफिशिएंट भी बताया, ठीक है, और डेविस बोल्डिन इंडेक्स भी बताया, डेंडोग्राम्स भी बताया which is for hierarchical clusters, Bayesian information criteria भी बताया, और एक बहुत मुश्किल सा नाम है कैलिंस्की हारबासास, हरबास, हराबास इंडेक्स, सी एच इंडेक्स इसे बोला जाता है, वो भी उन्होंने बताया, ठीक है। So you can actually have a lot of other things there as well. मैंने आपको बोला ये तीन मिनट लेता है, मैंने कैलकुलेट करके देखा था जस्ट टू शो यू कि ये किस तरीके से काम करता है। क्लाउड कंप्यूटर के जो लेक्चर्स मैंने अपलोड किए हैं, those are enough to start your machine on cloud server. तो अगर आप वो देख लेते तो आपको पता चल जाएगा क्लाउड सिस्टम पे कैसे काम करना है। बाकी ज़ाहिर बात है क्लाउड कंप्यूटिंग कोई छोटा सा सब्जेक्ट नहीं है, इट्स अ बिग थिंग, लोग मास्टर्स कर रहे हैं पूरे का पूरा उसमें। So that's another domain.
थोड़ा सा सब्र, बस ये चलने वाला है अभी, क्योंकि चौवन हज़ार डेटा है तो वो ग्यारह दफ़ा ग्यारह क्लस्टर्स बार बार चला रहा है और फिर उसका एक एक को ट्रेन कर रहा है। So it takes like eleventh percent नहीं, ग्यारह सौ फीसद मोर टाइम देन नॉर्मल। तो ये इस तरीके से सिल्वेट बना है। अब मुझे बताएंगे कि इसमें से कौन सी चीज़ सबसे बेस्ट है, कितने नंबर ऑफ क्लस्टर्स बेस्ट हैं इसमें से। जो मैंने आपको ब्लॉग भेजा है जरा उसके अंदर देखिएगा कि सिल्वर्ट कॉफिशिएंट जो होता है ये हमें कैसे बताता है कि कौन सा सबसे बेस्ट है। सिर्फ आप एक दफा देख लें उसे, फिर आपको समझ आ जाएगी। आपने फौरन मुझे बता देना कि कौन सी चीज बेस्ट है इसमें। जी देखा आपने वो लिंक? फिर एक दफा सोच लें उसने किस पॉइंट को सिलेक्ट किया है। अगर मैं आपको वो वाली स्क्रीन दिखाऊं, यहां पे चेक करें, सिल्वर स्कोर रिजल्ट्स जो हैं वो यहाँ पे लिखे गए हैं। यहाँ पे के नंबर ऑफ क्लस्टर्स है, ठीक है, आपके पास, और ये फिट टाइम है सेकंड में, इसको नहीं हमने ड्रॉ किया, हमने सिर्फ ड्रॉ किया है silhouette score and K number. तो उसने कहाँ पे सिलेक्ट किया? उसने पहला सिलेक्ट नहीं किया नंबर ऑफ क्लस्टर, क्यों? उसका स्कोर कम था। दूसरा ने सिलेक्ट किया, उसका भी स्कोर कम था। तीसरा सिलेक्ट किया, उसकी रीजन क्या है? तीसरा क्योंकि मतलब तीसरा पॉइंट, यानी कि ये चौथा क्लस्टर बनता है क्योंकि दो से स्टार्ट हो रहा है। तीसरा पॉइंट मैं बात कर रहा हूँ, चौथा क्लस्टर बनता है। चार नंबर ऑफ क्लस्टर्स क्यों उसने सेलेक्ट किए? क्योंकि स्कोर इज हाई, ठीक है, और वहां से किसी का स्कोर भी नहीं हाई और वहां से नीचे ड्रॉप डाउन हो रहा है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे वाली एग्जाम्पल पे, होपफुली आपको ये बात समझ आ जाएगी। यहाँ पे आपको क्या लगता है कि बेस्ट स्कोर कहाँ पे है, किस जगह पे बेस्ट स्कोर है इसका? हाईएस्ट <clears throat> टू पे। तो हमारे पास नंबर ऑफ क्लस्टर्स पीछे कौन से बेस्ट आए थे? टू, सही है। तो दोनों तकरीबन सेम आ गए हैं, राइट। अब मुझे एक बात बताएं, अगर ये टू ना अच्छा होता, मतलब मैं यहाँ पे अगर दोबारा चलाऊंगा तो तीन मिनट एक्स्ट्रा लेंगे, अगर मैं स्टार्ट ही चार से कर लेता, पांच से कर लेता, तो मेरे पास उसमें से आता रिजल्ट, ठीक है। एक और थ्योरी यहाँ पे आपको बता दूं, कुछ लोग थ्योरेटिकली ये कहते हैं कि ठीक है यहाँ से तो ड्रैग डाउन हो रहा है नीचे, बहुत ही अब्रप्ट चेंजेस है और हाईएस्ट स्कोर से नीचे की तरफ आ रहा है। वो कहते हैं अगर हम ये वाले बम्प को ले लें जहां पे ये बम्प बन रहा है, तो, तो फिर दूसरे साइंटिस्ट ये बहस करते हैं कि ये बम्प एक आपके डेटा में बन रहा है, लेकिन अक्सर औकात अगर आप दस से भी आगे ले जाएंगे वैल्यूज को तो ये बम्प एक नहीं तीन से चार बनेंगे। So it would be hard for you to learn के कहाँ पे स्कोर जो है वो मैक्सिमाइज होता है। फिर ये भी कहते हैं कि अगर छः के बाद यहाँ पे मैक्सिमम चला जाए तो उसकी थ्योरी ये है कि जब नंबर ऑफ क्लस्टर्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो जो स्कोर है वो कम होना स्टार्ट होता है। क्यों कम होना स्टार्ट होता है भला? यार जब बंदे के पास ज्यादा ऑप्शंस होती हैं तो बंदा क्या करता है, दूसरी ऑप्शंस को भी मद्देनजर रखता है ना। जब आपके पास एक मैं मिसाल देता हूँ, आपको जॉब इंटरव्यू आपने दिया है, आपको कॉल आ गई है कि जनाब आपकी सिलेक्शन हो गई है और आपके पास ऑप्शन कोई नहीं है, आप क्या कहेंगे? ओके है जी, I am coming, I am joining. अगर आपके पास चार पांच जगह से ऑप्शन हो तो आप क्या करते हैं, पहले उसको पूछते हैं, फिर अगले को पूछते हैं कि हाँ भी कितनी देर है, फिर उनसे ऑफर लेते हैं, फिर उससे, तो आपका क्या होता है, सिल्वर्ट स्कोर कम हो जाता है। वो स्कोर क्या होता है, वही कल मैंने आपको बताया था कि अगर आप एक ही साइड पे ज्यादा इंटरेस्ट रखें तो वो स्कोर ज्यादा होगा, अगर आप दूसरी साइड की तरफ भी खिंचाव रखते हैं तो it means कि आपका वो स्कोर कम होता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इस साइड डायरेक्शन में मेरा ज्यादा फोकस है, अगर मैं दूसरी डायरेक्शन में आहिस्ता आहिस्ता फोकस करने लगूंगा ना तो मेरा ये वाला कम होता जाएगा, एक पॉइंट आएगा कि ये जीरो हो जाएगा और मेरा मुंह दूसरी साइड पे हो जाएगा and I will be interested in that one. तो यही सिल्वर स्कोर का मसला है। इसी वजह से कहते हैं कि अगर ये स्कोर ज्यादा है ना जिस क्लस्टर पे, तो उतने नंबर ऑफ क्लस्टर्स ले लो, यानी कि ये जो सिल्वर स्कोर यहाँ पे आ रहा है, ये जब दो क्लस्टर्स बनाएंगे तो आपका सिल्वर स्कोर ज्यादा होगा।
ठीक है। और अगर तीन बनाएंगे तो ये सिल्वर स्कोर कम हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि पॉइंट्स दूसरी साइडों पे देखना शुरू हो जाएंगे या डिवाइड होना शुरू हो जाएंगे। यही चीज तो हमने कंफर्म की है ना पोलर कोऑर्डिनेट प्लॉट में, अगर आपको याद हो जो मैंने पहले आपको दिखाया था। अगर हम यहाँ पे देखें, जब हमने तीन बनाए थे तो बाकी चीजें जो हैं वो काम खराब करना स्टार्ट कर दी गई। अगर मैं यहाँ पे, अगर आपको दोबारा से दिखाऊं, यहाँ पे मैं पांच क्लस्टर बनाता हूँ पोलर कोऑर्डिनेट प्लॉट के, सॉरी पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट के। जस्ट इमेजिन कि कुछ इस तरीके से बनते हैं, तो ये कंफ्यूजन ज्यादा नहीं हो रही यहाँ पे, ठीक है, समझ आ गई बात की। तो इस, इस वजह से हमें ये सारी चीजें मद्देनजर रखनी है। हमारे पास यहाँ पे दो पॉइंट्स आए कि अगर हम यहाँ पे देखें, अगर हम यहाँ पे देखें तो इनर्शिया जो है हमारा वो लूज करता जाएगा when we will have more number of clusters, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगर हमारे पास यहाँ पे चेक करें, यहाँ पे चेक करें, सॉरी सिल्वर स्कोर में, तो हमें, हमें ज्यादा स्कोर यहाँ पे चाहिए और नंबर ऑफ क्लस्टर्स यहाँ पे जितने भी हैं वो हमारे पास आ जाएंगे। ये इस कोड के अंदर दो आए हैं हमारे पास, बाकियों में नहीं है। सो अगर आपके बाकी डेटा में नहीं आते तो इट्स फाइन। तो ये कोड मैंने लिखा है, इसको मैं रन नहीं कर रहा। रीजन यही है कि अगर मैं इसको रन करूंगा then it will show me more, it will take more time. चले रन कर देता हूँ। तो मीन वाइल मैं आपको ये बताता हूँ कि के मीन्स प्लस प्लस क्या होता है। तो ये दो वैल्यूएशन मैट्रिक्स मैंने आपको बता दी हैं, बाकी आप देख सकते हैं जो मैंने आपको ब्लॉग सेंड किया उसका लिंक मैंने नोटबुक में भी रख दिया है, ठीक है, जो मैंने आपको दिखाया है। तो आप वैसे भी अगर ब्लॉग्स देखें उनमें भी आप ये देख सकते हैं और बाकी जगहों पर भी देख सकते हैं। अब रही बात के नंबर ऑफ फीचर्स से के की वैल्यू पे फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता, बिल्कुल पड़ता है। रीजन ये है कि अगर आपकी हाई डायमेंशन डेटा है तो आपने कुछ वैल्यूज उसे देनी है कि इसकी बेस पे क्लस्टर्स बनाओ। So it will work on that thing. अगर आपके पास फॉर एग्जांपल बीस वेरिएबल हैं, आप, आप अठारह या बारह सेलेक्ट कर लेते हैं कि इसकी बेस पे क्लस्टर्स बनाओ, तो आपको पता है कि वो सभी ने तो पहले रोला डाल के बैठे होना है कि अब हम कैसे फाइंड आउट करें। सो वो विद इन क्लस्टर जो वेरिएशन है वो बढ़ती जानी है, ठीक है। तो ये हमें चीज़ें साथ साथ देखनी पड़ती हैं। इसी वजह से इसके बारे में अजम्पशन है, खासतौर पे k-means के बारे में, कि बिग डेटा पे अच्छा काम नहीं करता। कल भी आपको बात बताई थी, पहली चीज़ तो ये सेंट्रॉइड जो है वो कर रही कैलकुलेट करना मुश्किल हो जाता है। दूसरी चीज़ ये थी कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव है। आप खुद देखें कि मैं इसको ये छोटा सा काम किया है कि सिल्वर स्कोर मुझे फाइंड आउट करके दे दो, ये तीन मिनट ले रहा है अच्छी खासी मशीन पे। So it will take more time when we have multiple variables and dimensions over there. Okay जी, अब चलते हैं k-means plus plus क्या है और इसको कैसे हम परफॉर्मेंस में लेके आते हैं k-means plus plus को। K-means plus plus basically आपका k-means का ही मॉडल है, लेकिन उसका प्लस वर्जन आप कह सकते हैं बिल्कुल के एडवांस तरीकाकार। ये आपको स्टार्ट के अंदर जब आप रैंडम सेंट्रॉइड्स देते हैं ना, उसके अगले स्टेप में इसका काम होता है। वो क्या कि जब सेंट्रॉइड्स को एडजस्ट करना होता है ना, तो ये बेसिकली मल्टीपल अवेलेबल सेंट्रॉइड्स बना के उसमें से बेस्ट चूज करके स्ट्रेटेजिकली कैलकुलेशन को कम कर देता है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे बात करूं जो मैंने यहाँ पे चीजें लिखी हैं, for example K means, in the original K-means algorithm, centroids are initialized randomly from the available data points. ठीक है, randomly assign हो जाते हैं पहले centroids. K-means plus plus में क्या होता है, यहाँ पे randomly तो assign होते हैं, but subsequent centroids are chosen based on the distance to previously selected centroid, and then data points farther away from existing centroids higher probability of being chosen. ठीक है, क्या होता है कि आपको मैंने बताया था कि सेंट्रॉइड बना, सेंट्रॉइड अगर मैं आपको कल वाली एग्जांपल दिखाऊं, ये सेंट्रॉइड बने दो, दो क्लस्टर्स में, तो पहला रैंडमली बना, इसके ऊपर डेटा पॉइंट्स आए, और मैंने आपको के मीन्स में बताया था ये सेंट्रॉइड यहाँ पे फिर खुद को एडजस्ट करते हैं based on the data points करते हैं। लेकिन जो यहाँ पे के मीन्स प्लस प्लस के अंदर है, यहाँ पे सबसीक्वेंट सेंट्रॉइड यानी कि पहले के बाद ये जब अपने आप को सेट करते हैं वो चूज होते हैं based on the distances to previously selected centroid, कि पहले से कितना दूर है। मतलब ये पहले सेंट्रॉइड थे हमारे पास, एक ये और एक ये, डेटा पॉइंट्स आ गए। ये के मीन्स और के मीन्स प्लस प्लस दोनों में यही चीज होगी। ठीक है, अब जो दूसरा यानी कि सबसीक्वेंट देखना है, सबसीक्वेंट से मुराद होता है कि उससे अगला, अब अगले जो सिलेक्ट होने हैं ना, या हमारे जो ऑप्टिमाइज सेंट्रॉइड होने हैं इनिशियलाइजेशन के अगले स्टेप में, अब इन्होंने रैंडमली डेटा पॉइंट्स की बेस पे चूज करके ना इधर उधर हिल हुल के फाइंड आउट कर लेना कि ये हमारी पोजीशन बेस्ट है के मीन्स में। के मीन्स प्लस प्लस क्या करता है, वो स्ट्रेटेजिकली देखता है, कैसे कि वो डिस्टेंस चेक करता है प्रीवियसली सिलेक्टेड सेंट्रॉइड से डेटा पॉइंट्स का, and data points farther away from existing centroid. मतलब ये कि अगर कुछ डेटा पॉइंट्स यहाँ पे हैं और एक डेटा पॉइंट यहाँ पे पड़े हुए हैं इसी एक एल्गोरिथम के अंदर, तो इसने क्या करना है, पहले वो वाले चूज करने हैं जो दूर हैं, उनकी बेस पे इसने उसको एडजस्ट करना है। मतलब ये कि ये वाला एल्गोरिथम जो के मीन्स है ये करेगा, पास पास वालों की बेस पे हिलता जाएगा, आगे जाता जाएगा, फिर आगे, फिर आगे, फिर आगे, फिर आगे। ये स्टार्ट ही फार्देस्ट अवे की बेस पे करेगा कि ये दूर पड़े हैं, ये भी दूर पड़े हैं, इनकी बेस पे मैं यहाँ पे डायरेक्ट चला जाता हूँ।
which reduces the calculation time. ठीक है, मतलब ये स्टार्ट से देखता है कि वो दूर खड़े हैं, आओ बात सुनो, मिलके बैठते हैं, तो वो उसी के साथ जाके काम स्टार्ट कर देता है। ये, ये बेसिक इसकी टाइप है, बाकी कोई इतनी कोई बड़ी चेंज नहीं है इसके अंदर। Then impact on clustering result क्या होता है, k-means क्या करता है, the random initialization in k-means can lead to different clustering each time the algorithm is run. ठीक है, इसके अंदर क्या होता है कि रैंडम इनिशियलाइजेशन हर दफा नया एल्गोरिथम रन करता है। It is more sensitive to the initial placement of the centroid and there is a high chances of converging to suboptimal solutions. के ऐसी जगह पे भी जाते रहना होता है जहां पे जरूरत नहीं होती, मतलब सेंट्रॉइड वहां पे ना भी जाता तो ठीक था, ठीक है, तो फजूल काम ये ज्यादा करता है बेसिकली अगर मैं बात बताऊं। K-means plus plus क्या करता है, by strategically initializing centroids, K-means plus plus mitigates the sensitivity to initialization, यानी कि कहीं पे भी बना दो इसके सेंट्रॉइड, इसको मसला नहीं है, क्योंकि इसने जो सबसीक्वेंट सेंट्रॉइड है वो हाईएस्ट पॉइंट की बेस पे एडजस्ट कर लेने होते हैं। It encourages a more spread out initialization, which typically leads to a better cluster formation and more reliable results. K-means plus plus tends to produce more stable and consistent cluster across different runs. ठीक है, अब इसकी एफिशिएंसी और कन्वर्जेंस जो है वो भी ज्यादा है। ठीक है, अब मैं इसकी एक एग्जांपल आपको करके दिखाता हूँ कि k means plus plus कैसे काम करता है। अगर मैं सिंपली यहाँ पे मैंने इसका कोड अपने पास रखा हुआ था, yes this one, just to show you, एक छोटी सी चेंज है, बाकी सारा कुछ वही है। ये जी हमने पांडा, सीबॉर्न, मैटप्लॉटलिब सारा कुछ कर लिया, फीचर्स आ गए, ये फीचर्स हमने रख लिए, नंबर ऑफ क्लस्टर्स हमने दे दिया k is equal to 3। ठीक है, अब k-means के अंदर आप क्या करते हैं, k-means number of clusters आपने दे दिए k, 3 रख लें, 4 रख लें, डायरेक्टली वो भी यहीं पे भी आप सेट कर सकते हैं। पहले ये करते थे ना, अब आपने इनिशियलाइजेशन जो है k means plus plus कर देनी, दैट्स इट। सिर्फ ऐड करनी है एक चीज के initialization based on k means plus plus करो, यानी कि स्ट्रेटेजिकली कैलकुलेट करो। ठीक है, और उसके बाद में फिट करके आप नंबर ऑफ क्लस्टर्स रैंडमली उसके चेक कर सकते हैं अगर स्टैंडर्ड k-means clustering आपने परफॉर्म करनी है। और उसके बाद आप दोनों के लेबल चेक कर सकते हैं कि कौन सा कहाँ पे आ रहा है, पेयर प्लॉट बना सकते हैं और विजुअलाइज भी करवा सकते हैं पेयर प्लॉट को। ठीक है, बट आई वुड रिकमेंड कि हम यहाँ पे पेयर प्लॉट ना बनाएं और यहाँ पे k-means clustering और सादी clustering, अ, k-means plus plus और दूसरी दोनों को फिट करें, यानी कि ये है प्लस प्लस और ये है हमारे पास k-means नॉर्मल। ठीक है, रैंडम स्टेट दोनों की फिफ्टी, फोर्टी टू क्यों रखी है कि एक दफा जो चले वो बार बार रहे वैसे ही। ठीक है, अब दोनों के जो लेबल्स हैं वो हमने असाइन कर दिए, प्लस प्लस भी दूसरा भी। ठीक है, और उसके बाद हम बेसिकली इसको रन करते हैं पहले। ये जी हमारे पास दोनों रन हो गए। अभी हम इसको डी एफ डॉट हेड भी करके देख लेते हैं। क्लस्टर्स तो उतने बनने हैं, ठीक है। चेंजेस अगर देखनी है इसकी तो क्लस्टर पीपी और क्लस्टर अकेला जो है उसकी बेस पे प्लॉट बना के आप देख सकते हैं कि दोनों में क्या चेंजेस आ रही हैं, ठीक है। अगर यूनिक वैल्यूज देखें, जारी बात है आपने चार ही क्लस्टर बनाए हैं, तो डी एफ डॉट लेबल नहीं, क्या था इसका नाम, yes, D F dot cluster value count और D F dot cluster P P value count. हाँ जी, कोई फर्क नजर आ रहा है दोनों में? नहीं आ रहा। तो इसका मतलब यह है कि सिंपली आपकी इनिशियलाइजेशन और सेंट्रॉइड का ताल्लुक है इसके साथ, ठीक है, और कोई इतना खासा फर्क नहीं है। एक आपको जरा एफिशिएंट परफॉर्मेंस देता है और टाइम ऑफ कंप्यूटेशन आपका बचा देता है, ठीक है। तो आपने क्या ऐड करना होता है, सिर्फ इनिट ऐड करना है यहाँ पे initialization k means plus plus के बेस पे, और आपकी परफॉर्मेंस जो है वो कदरे ईजी और आसान हो जाएगी based on other things. Let's try this out. जो हमने यहाँ पे सिल्वर स्कोर के तीन मिनट इकसठ सेकंड लगे थे, ये वाले तीन मिनट छब्बीस सेकंड, मैं इसी को रन करता हूँ। लेट्स सी क्या होता है। मतलब मुझे नहीं पता, मैंने किया नहीं है, अभी मेरे बैठे बैठे अभी दिमाग में आ गया आइडिया कि क्यों ना ये करके देखें। यहाँ पे init is equal to k means plus plus करके देखते हैं। अगर कोई फर्क ना पड़ा तो मैं अपनी बात वापस लूंगा, जो टाइम ज्यादा लगता है। लेट्स सी, करना तो चाहिए कदरे कम टाइम में। आपको क्या लगता है ये करेगा? नहीं तो पैड़ी तो हो लगती है अक्सर औकात ना बंदे को। थ्योरी ये कहती है कि ये काम करेगा, बाकी पता कोई नहीं। बीस सेकंड में इसने एक रन किया है।
एक मिनट गुजर गया, कोई साइंस नहीं आ रही सामने नजर। इसके बाद हम थ्री डी प्लॉट भी एक बना के देखेंगे इसका, और फिर हम इसको व्यू करेंगे कि कैसे क्लस्टर्स असल में नजर आते हैं फ्रॉम डेटा पॉइंट्स, उनको डिफरेंट तरीके से कलर करके। और अगर आप एक्सप्लोर करना चाहें डेटा को विद थ्री डी प्लॉट, और आप clustering करके इसको कर सकते हैं इजीली, इससे आसानी से आपको पता चल जाएगा। बिल्कुल प्लॉटली के साथ ही बनाना है हमने। मुझे नहीं लगता ये तीन मिनट से पहले काम करेगा, बट अगर करता है अच्छी बात, नहीं करेगा तो ना सही। हम क्या कर सकते हैं, हम मीन वाइल अगला कोड लिख सकते हैं, हम टाइम क्यों ज़ाया करें। So what I will do here, मैं सिंपली आपको थ्री डी प्लॉट यहाँ पे बना के दिखाता हूँ। उसके बाद हम, बल्कि थ्री डी से भी पहले अगर हम एक स्कैटर प्लॉट बना के देखें जो हमने ऊपर बनाया था, क्या ख्याल है? हम्म, तो यहाँ पे प्लॉटली को यूज करते हैं। Let's use Plotly and make plots, ताकि हमें क्लस्टर जो है सेपरेटली नजर आ जाए। ये आप भी कर सकते हैं, मतलब इजी काम है। Import Plotly as P X, figure is equal to, अच्छा भाई बड़ा साइंसदान है, colour is equal to colour P P और फिग डॉट शो। जारी बात है उसको समझ आ गई है कि ऊपर वाला तो कोड चला नहीं है, इसको नीचे वाला अच्छा दें। तो ये हमने स्कैटर प्लॉट यहाँ पे बनाना है इसका, और make a three D plot in Plotly, ये बनाते हैं कैरेट डेप्थ एंड प्राइस की बेस पे। इन दोनों से हमें क्लस्टर्स बेसिकली समझ आ जाएंगे। भाई थ्योरी इनकी काम नहीं की, के मीन्स प्लस प्लस की, सेंट्रॉइड ये कर देंगे वो कर देंगे, ये तो उससे भी ज़्यादा टाइम ले रहा है ना। मे बी मैट्रिक्स अभी जो कैलकुलेट करना है इसे मुश्किल हो रहा है, या मैंने इधर उधर की चलाए हुए हैं। तीन मिनट उनतीस सेकंड, पहले वाले में कितने लगे? तीन मिनट छब्बीस सेकंड। हम्म, चलो खैर नंबर ऑफ क्लस्टर्स हमारे पास दो आ गए। नहीं इसमें एडिशन की थी मैंने कोड की, ये वाली। खैर हम प्लॉटली पे बनाते हैं प्लॉट। मेरे पास तो काम नहीं किया के मीन्स प्लस प्लस, बाकी जो इसकी क्लस्टर नंबर ऑफ क्लस्टर्स और बाकी चीजें हो सकते हैं क्लस्टर्स की बेस पे डिफरेंशिएट की हो, बट इट्स फाइन। अब यहाँ पे अब इसको क्या हो रहा है? Color is not the name of column in data frame. Okay, let's see. D F, D F dot columns हमारे पास है एक्स पे कैरेट, वाई पे price, colour is equal to है ही नहीं है उसके अंदर, इसीलिए ये मसला कर रहा है। हमने जो yes now it's working, let's see. हाँ, कैरेट कट प्राइस, यहाँ पे कैरेट और प्राइस, एक्स पे कैरेट, वाई पे price, cluster dot P P, color is not the name in the column in data frame expected, caret color cut, नहीं यार अभी तो डेटा फ्रेम हमने बनाया है, now it should work and yes. खैर तो इस तरीके से भी आप इसको व्यू कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि आपको हर डेटा पॉइंट का पता चल जाता है किस क्लास में, सिंपली। वो तो खैर आपको प्लॉट्स के बगैर भी पता चल जाएगा। तो ये वो बाउंड्री लाइन है जिसकी मैं कल बात कर रहा था, जो कल आपको असाइनमेंट दी थी ना कि कौन सी बाउंड्री लाइंस होती हैं और कौन सेपरेट करता है क्लस्टर्स को, वो आप लाइन यहाँ से देख सकते हैं कि ये, ये वाली लाइन है। आप इसकी ड्रॉ भी कर सकते हैं लाइन के जहाँ पे क्लस्टर जो है वो सेपरेट कर रहे हैं। By the way this is another way to draw different clusters और आप उनके पॉइंट्स और उनको स्टडी कर सकते हैं when you are finding some point कि यार ये इस क्लस्टर में क्यों गया, ठीक है। सो उसकी रीजन यहाँ से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन जारी बात है हाइपोथेसिस आपको पता होगा तो फिर ही आप कर पाएंगे। तो एक तो ये चीज़ आ गई आपके पास, मैंने, अ, इसको तीन क्लस्टर्स के अंदर बनाया सिंपली। अभी अगर मैं प्लॉटली के ऊपर इसको ड्रॉ करूं, अ, इन थ्री डी प्लॉट तो it will show something like this. तो आप इसको अपनी मर्जी से जैसे भी ड्रैग करना है आप कर सकते हैं। तो क्लस्टर्स के डेटा पॉइंट आप थ्री डी व्यू में भी देख सकते हैं जिसके तीन एक्सिस होंगे। बेसिकली हमने जो तीन एक्सिस दिए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे हैं। कैरेट का हो गया, डेप्थ होगी और आपके पास प्राइस होगी, ठीक है। तो आप अगर दो को ऐसे रखना चाहें, तीन को ऐसे रखना चाहें, तो you can play with this. जाहिर बात है जिसके पास सिस्टम हैवी नहीं है प्लीज़ वो ये वाले प्लॉट्स ड्रॉ ना करे, वरना मसला हो सकता है और कंपनी जिम्मेदार नहीं होगी फिर।
ठीक है, तो ये एक ऑप्शन है आपके पास अपने डेटा को व्यू करने की। और एट दी एंड मैं यहाँ पे अगर पैरेलल कोऑर्डिनेट प्लॉट आपका सिर्फ क्लस्टर की बेस पे बनाना चाहूँ तो we can also do that, और वहाँ पे आप कलर्स को शो कर सकते हैं जैसे हमने पहले किया था। फॉर एग्जांपल जो हमने एक प्लॉट यहाँ पे बनाया था तो यहाँ पे दोबारा से बनाते हैं, fig is equal to P X dot parallel coordinates D F और फिर क्लस्टर पी पी की बेस पे फिग डॉट शो कर लेते हैं। This is how you can actually explore the data. ये कुछ मैंने आपको एग्जांपल्स बताई हैं, बाकी ज़ाहिर बात है आप जब इस clustering के ऊपर ज़्यादा काम करेंगे तो आपको और भी पता चल जाएगा। अब एक बात याद रखें, हमें तो पता है ना कि चलो ठीक है प्राइस, कैरेट, कट और इस तरह की क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। आपको रियल लाइफ में ऐसा डेटा भी मिलता है जो पता ही नहीं होता कि ये इसको किस क्लास में डिवाइड करें। सो आप क्लस्टर्स बनाते हैं, फिर उनको स्टडी करते हैं कि इसमें कॉमन चीज़ क्या है। जैसे कल मैंने एक मिसाल दी, आप अपनी वेब हिस्ट्री का डेटा अगर निकालें, एक अच्छी सी मिसाल देता हूँ फिर इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं। आप अपनी वेब हिस्ट्री का डेटा निकालें और सर्च करें कि मैंने पंद्रह दिनों में क्या सर्च किया है। आप क्लस्टर्स बना सकते हैं, क्लस्टर्स के अंदर होंगे आपके कीवर्ड्स। अगर एक क्लस्टर में एक किस्म के कीवर्ड आ रहे हैं, दो में दूसरी किस्म के, तीन में तीसरी किस्म के, इसका मतलब ये है कि आप उन क्लस्टर्स को फिर स्टडी करेंगे कि इसमें कॉमन क्या है। जैसे कि एक सर्च में अगर आपके पास आ रहा है बार बार फलानी न्यूज़ चैनल, तो इसका मतलब यह है कि आपने पिछले दिनों ज्यादातर सर्च किया न्यूज़ को सुनना, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ज्यादातर यही सीन आजकल चल रहा है। तो इसका मतलब क्या है, वो एक क्लस्टर को आप बाद में नाम दे सकते हैं कि this cluster belongs to news, ठीक है। फिर आप दूसरा चेक कर सकते हैं जहां पे machine learning, data science और इस तरह की चीजें, हो सकता है वो दूसरा क्लस्टर हो। तो आप क्या करेंगे, उसको चेक करके उसकी कैटेगरीज को पढ़ के फिर आप उसे क्लासीफाई कर सकते हैं लेटर ऑन कि this belongs to this name, ठीक है। अगर आपने वहां पे फॉर एग्जांपल आप फोक म्यूजिक सुन रहे हैं, ठीक है, नुसरत की कवालियां सुन रहे हैं और वो सारी की सारी सर्च एक क्लस्टर में जा रही है, इसका मतलब ये है कि you spend some time on the cluster जिसके ऊपर आपने कवालियां सुनी है, म्यूजिक सुना है, ठीक है। और अगर अल्लाह करे कि आपने data science की वीडियोस यानी कि codanics के चैनल पे देखी, हो सकता है मेरे कीवर्ड्स की वजह से आपको वे सेपरेट क्लस्टर में है। तो यही है clustering और यही अनसुपरवाइज machine learning है जिसकी बेस पे आपके क्लस्टर्स को डिवाइड किया जाता है। डिवाइड कौन करता है? मशीन। नाम कौन रखता है? आप, एज ए डेटा साइंटिस्ट। समझ आई बात की? अब समझ आई अनसुपरवाइज्ड क्या है? तो ये क्लस्टर्स अगर अच्छे नहीं होंगे, आप खुद सोचें, अगर मैं सिर्फ ये तीन चार कैटेगरीज बनाई हैं, अगर पांचवी कैटेगरी उसमें बन जाती कि codanics के अलावा आपने machine learning सुनी और codanics की फलां वीडियो को देखा इतने मिनट, इतने मिनट, इतने मिनट, वो ज़्यादा स्पेसिफिक स्पेसिफिक हो जाना है आपका टाइम पॉइंट के हिसाब से। तो हमारा वो मकसद नहीं है, हमारा मेन मकसद होता है ब्रॉडर क्लासेस के अंदर चीज़ों को लेके आना। होपफुली आपको k-means clustering समझ आ गई होगी। अब यहाँ पे इस लेक्चर को हम स्टॉप करते हैं।